बिस्मिल्ला आपका होस्त मुहमद याकूब और आप देख रहे हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं इंशाला आपको पैक्टिकल करके दिखाऊंगा किस तरह से कॉंटेंट राइटिंग करते हैं लास्ट ताम थे वीडियो अपलोड किए तो उसमें लोग में मैंना एक स्टेट्मन बोली थी कि काॉंटेंट राइटिंग देख धर ड्रीम जॉब तो एक पसनन ने एक सब्स्राइबर ने जो एना वो कमेंट किया कि इसल लोग कहते हैं कि content writing बोत मुश्किल है लेकिन आप कहते हैं कि यह dream job है तो ज़रा हमें प्रैक्टिकल करके दिखाएं कि किस तरहां से आप इसको dream job कह रहे हैं तो मैं इंशाला आज आज आपको practical करते दिखाऊंगा कि content writing practical कैसे किया जाता है किस तरहां से data लेते हैं कहां कहां से आप सर्च करते हैं किस तरहां से आप सब कुछ मिल मिला कर आप अपना एक content create करते हैं तो शूरू से लेके end तक इस video को देखिएगा वो लोग जो writing करते हैं उनके लिए बहुत ही जबर्दस और powerful उनके लिए बड़ा ही important ये topic बन जाएगा बड़ी ही जबर्दस उनके लिए video बन जाएगी और lifetime आपको ये चीज जो है वो काम आएगी इंशाला इंशाला तो वी वीडियो का notification आपको मिलता रहे है तो दोस्तों बात करते हैं अब अपने हम उस topic की फर्स करें के आपके पास कोई topic आया है उस topic के ओपर आपने कोई content writing करनी है तो first of all सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि आपने करना क्या है सबसे पहले आपके पास कुछ तूर्स का तो 2010-2013 भी enough है इसके ओपर भी आप easily कर सकते हैं कोई issue नहीं है मेरे सामने यह 2016 2016 का यह latest version जो है मेरे पास अभी तक जो है वो मैंने install किया हुआ है सबसे पहले आपने यहां पर type करने उस type की हुए काम को फिर आपने grammarly में जा कर चेक करने ग्रामरली में जा कर चेक करने के ब चेस्ट करना है प्लेजरिजम चेक करने फिर आपने उसको प्रूफ रीड करके और क्लाइन को सेंड करने अगर आप इन steps को follow करेंगे ना तो इंशाला इंशाला आपका client ना सिर्फ आप से satisfy होगा बलके वो मजीद आपको काम देगा जिससे आपका मजीद काम बढ़ इसको देखते रहिए का मैं इसमें जो है प्रॉपरली आपको लाइव करके दिखा रहा हूं किस तरह से content writing करते हैं कि आप सबसे पहले अपनी फाइल को सेव कर ले जो भी आपने काम करने तो जो मैंने आज तॉपिक चूज किया है आपको प्रिजेंट करने के लिए वो ctrl s करके मैं इसे document को desktop पे सेव कर देता हूं desktop मैं लिख दिया home security home security लिखके इसको मैंने desktop पे सेव कर देना है desktop मैंने सेव कर दिया अब सबसे बहले आपने इसका एक अच्छा सा title बनानाना है सबसे बहले आपने इसका एक अच्छा सा title बना रहा है ताके जो बंदा भी आपके site के ओपर आएगा ना जो भी आपके content को पढ़ने के लिए आएगा सबसे पहले वो आपके title को बढ़ेगा title क्या लिखा हुए आपने title कैसा है किस किसम का title आपने दिया हुए तो catchy title होगा तो आप अच्छा content कर सकते हैं तो title इसका बना लेते हैं होम सेकेरोटी का वाटलू किना होम सेक्योरिटी जी वाटलू किना होम सेक्योरिटी मैं यहां पर आपको दुबारा से यह कहता होंगा कि बार बार आपको यह कहूंगा कि जब भी आपने काम करना है ना तो सबसे पहले आपने फाइल को सेफ करना है और जब भी आप 2-3 दफा 2-3 दफा आप 2-3 लाइन्स लिख लें तो आप साथ साथ control as control as करते रहें, save करते रहें ताके आपका काम सेफ रहें जायना हो अब इस point of view से आपने Google पर जाकर सर्च करना है कि आपको home security is relevant जो गूगल पर already published article लेना वहां पर क्या data लिखा होगा है वहां से आपने hint लेना है ठीक है अब करना किया है आपने home security आपका topic है अब आपने करना किया गूगल में जाए गूगल में जाकर आपने यहां पर लिखना है design article यह देखें design articles e-z-i-n-e-a-r-t-i-c-l-e-s design articles जब आप लिखेंगे रहे हैं तो इस तरहां से आपके सामने interface open हो जाएगा यहां पर आपने result पर इस section में लिखना है जो भी आपका topic है आप content writing कर रहे हैं आप graphic designing कर रहे हैं web development कर रहे है social media marketing कर रहे हैं किसी भी field से relevant आप यहां पर लिखना चाहरे हैं तो आप लिखना चाहरे हैं तो आप लिखना करना है directly यहां पर आपने topic को लिखना है जैसे मेरा topic है home security home security इस पर आपने search किया यहां जैसे ही आप सेर्च करेंगे तो आपके सामने लात आदाद यहां पर जो ए नुम्बर ओफ आपके सामने अपर होजगे देखें यहां पर तकी बारह हजार एक सो अपर अवैलिबल है home security के ओपर तो आपने क्या करना है इन मेंसे जो में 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 अर्टिकल जिसके ओपर जिए यह 5 टिप्स लिखा होगा है selecting the best security system यह जो लिखे होगे है यह इस तरह से आपने इनको open कर लेना है 3-4 आपने articles आपने सामने ओपर कर लेने इस तरह से आपके सामने articles आजेंगे आपने इन सब articles को open कर लेना है open करने के बाद आपने सबसे परिफिगा काया काम करना है देखनेधे कि क्या थे अपके field से relevant है आपके topic से relevant है or में home security system यह ओख है selecting the best security system for your home, यह भी ओके है, 4 main objectives of a home security system, one of the best, and history of home security, इसको चाहे आप लीड कारे कोई और उपन कर लें, बहुत सारी यहां पर options available है, आप कुछ भी जाकर यहां से, आप हासिल कर सकते हैं, अब करना क्या है, आपने तो data यहां पर दिया हो है, इस data को आपने अपनी wording में convert करना है, इसको आपने जैसे यह लिखा हो है, like other home, यह जो कह लिखे हो है, article topic लिखे हैं, यह आपने इसको अपनी wording में convert करना है, paraphrase इसे हम कहते हैं, अगर आपको paraphrasing नहीं करनी आती, तो इस video की description में मैंने एक link दिया होगा है, जिसमें आपको paraphrasing किस तरह से की जाएगी, paraphrasing करने का जो procedure है, वो आपको वहां से समझ आ जाएगा, उसको आप देखे, paraphrase आप कर सकते हैं, paraphrase का मतलब होता है, है की data होगा है, जो भी आपने पढ़ा है, इसको आपने अपनी language में लिखना है, बात वही होगी लेकिन words आपके अपने होगा है, ठीक है, को इस तरह से आपने इनकी paraphrasing करनी है, अब देखें होगा है, है कुछ data यहां पर दिया हुआ है कुछ यहां पर है हर एक में स्टार्टिंग में आपने इंट्रोडक्शन देना होता है जो भी आप आर्टिकल लिख रहे है न उस आर्टिकल में आपने स्टार्टिंग में आपने इंट्रोडक्शन देना है इंट्रोडक्शन देने के बाद तो तीन चार आप ये आर्टिकल पढ़ेंगे तो आपके माल में एक concept बैट जाएगा यार home security basically होती गया, home security system या home security basically है गया तो इस तरह से आपने इन चारों को पढ़ने है, पढ़ने के बाद फिर दुबारा आपने क्या करना है से जाएगा इसको आपने ओपन कर लेन तो आप इसतर अपना इस तरह से कर ले added के आप एगी टाइम पर Noah site को भी देखे रहे और ऐकी टाइम पर आप account भी करते रहे तो आपने इसकी सेटिंग से कर लेने है एक मने यह नम्हें crystal शाट कर देता हूँ इसको भी विलहाल मैं यहां से आफ कर देता हूँ अभ मैं सामने साईड उपर हैं नेचे यहां पर यह आ घगये । अब मैं यहां स्टार्टिंग के स्टार्टिंग को सहते हें stay and your place of living जस्ट जर्डरल आप में बात करनी है कि बेसिकली होँ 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 है तो मैंने प्रोपर ली जो है न अगर मैं इसको इस तरह से लिखने बैठ जाओंगा न तो ये बहुत लंबी वीडियो बंजेगी और आप लोग न उक्ताज जाएंगा यार ये पता नहीं वीडियो होता है मैं नहीं पता नहीं काब आर्टिकल होगा तो मैंने आपके लिए आ कि आपात किक्या पूर आप इन सब को पर ली वैंग' turit abola अपना बना कर लिखना है कुछ बाते इस की लिए क। इसके लिए निक्स बातें डियation कुछ बातें ड़ बातसे है क्जिए लिए लिए तो मिल movement banking आपका एक अच्छा का सा introduction बन जायेगा अब जब आपका intention बन गया आप उसके बाद फिर आपने मजीध उसके बाद आपने नीचे बाला पढ़ना है नीचे जो इसमें बात करनी है इसका गोडी बादी पाय ग्राफ पर्ले सिसमें स्टेपस लिकिये हुए है इसemen फोर में अबजेक्टिस लिखे लिखे है और इसमें जो हमें फाक्त लिक्टे होगे है então इस तरह से आप इन सब को पढ़ लें इनके मिड погश्व में क्या लिखा हुगा है और finally इनने conclusion कैसे दिया है conclude कैसे किया है तो ये conclusion में इसमें क्या किया है जिसमें कहा है कि मज़ीद अगर आप चाहते हैं कि आप अपने home को मज़ीद better कर सकें तो आप हमसे contact करें तो यह देखें मैंने आपके लिए जो आर्ट कल अधा था वो मैं यहां पर आपको दिखा देता हूं तो यह मैंने सारा अर्ट कल लिख़ा था अच्छा यहां अब देखिया इसमें भी starting में आपने क्या किया यह आपका title आ गया, इसको मैं centralize कर देता हूँ, यहां से यह आपके सामने यह heading बन गये, यह आपका home is a place where you have to stay for a long period, यह इसका आ गया introduction, आगे यह different आगे points आ गया, कि आपकी home security के अंदर कौन-कौन सी बाती होनी चाहिए, यह देखें जो बाते हैं यहां पर लिखी हो को उठाकर मैंने अपनी heading में आ लिया, और इसने यहां पर यह कुछ points लिखे हैं, इसके points को मैंने चूज की और वहां पर जाकर मैंने लिखे दिया, तो इस तरह से आप अपना काम कर सकते हैं, और finally, जो last paragraph होता है, यहां पर आपने properly उसको finalize करना होता है, end करना होता है कि य जो भी इस article पड़ेगा, वहां पर आपने bottom पर आपने अपना link देना है, उस link पर वो click करके वो आपके site पर चले जाएंगे, you can contact us for more idea, देखे, contact us यहां पर आपने क्या करना है, यहां पर आपने site का, यहां आपका जो भी blog है, जो भी आपकी official website है, जिस तक आप लोगों को ले कर जाना चाह रहे हैं, इस content के जरीए से उसका आपने यहां पर link देना है, link किस तरह से लगाएंगे, contact us लिखा हुआ है, यहां पर आपने simple क्या करना है, इसको set करना है, set करने के बाद control K करें, जैसे control K करेंगे, यहां पर कहरा है link address दें, तो जो भी आपका link address है, जो URL ह कोपी करें, कोपी करने के बाद आपने यहां पर ला कर पेश कर देना है, पेश करने के बाद आपने ok कर देना है, तो वह आपका यहां पर URL देखें, यहां पर यह शोगा रहा है, कि control plus click करेंगे, तो आपको उस site पर ले जाएगा, लेकिन जो कि यह हमारी site नहीं है, 510-520 तक जाएंगे, तो 510-520 तक जाएंगे, तो कुलाइंट आप से मज़ीद, सैटिफाज होगा यार चोलो इसने काम अच्छा किया हुआ है, अच्छा यहां पर इसलिए मेरे कितने अर्टिक यहां पर कितने वर्ड्स हैं, 510 यहां पर यहां पर इसलिए वर्ड्स अव तो ग्रामरली में आप जाएं, ग्रामरली.com पर जाएं, वहां पर जाके आप फ्री में चेक कर सकते हैं, फ्री में आप चेक कर सकते हैं, लेकिन मैं यहां पर आपको यह रफर करूँगा कि आप कोशिश करें, कोशिश करें कि आप फ्री वर्ड्स यूज ना करें, आप ग् कर किम्यम यूज केए तके आपको मैक्सिमम जितनी भी प्रॉबलम्स हैं इस वे घसे आपको सब्सक्राइब वहां से मैं डेटा कॉपी गिया यहां पर लाग मैंने पेस्ट कर दी आप देखें यह जितना मरती इच्छा राइट है उसकी मिस्टेक्स निकलाती है प्रोब्लम्स कहीं पर फुल स्टॉप नहीं कहीं पर यह स्माल एकना था था कहीं पर आप वेर्टिंग है इसको बलहता जा रहा है। इसको आप इसर्टे लोग अधिक अपिस निजा है उप इसको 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 आप जला है, आप इसको एपने ही स्सुर्णTiten नहीं भी उसको पर जारें लिच उन्र सका treatment, तो वहीं पर चेक कर लेंगे। इस तरह सिनकी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्फ कर सकते हैं वर्ड में कैसे इंस्टॉल करते हैं वर्ड में किस तरह से इंस्टॉल होगा वो सब भी आप उसकी वीडियो इसका लिंक भी बैने आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया है वहां से जा कि आप वो चेक कर लीजिएगा यह देखें यहां पर इसने 99% स्कूर कर दी यह भी भी यहां पर प्रॉब्लम आ रही है अगर मैं इसको मुझीद करता हूँ इसको अगर मैं इस कर देता हूँ तो यह देखें इसने 100% कर दी है अब यहां पर रिजर्ट्स बता रहा है कि आपका यह देटा है यह ग्रेट जॉब आपका 100% होके है कोई इसमें मिस्टेक नहीं है तो यह मिस्टेक्स आपकी बिलकुल नहीं होनी चाहिए अगर क्लाइंट ने इस चीज़ को जाके अबजर्फ किया और आप मिस्टेक नहीं को लाइना तो क्लाइंट फिर आपको नेक्स्टेम कभी भी प्रोजेक्स असाइन नहीं करेगा अब मैं यह से क्वापी करता हूँ यहां पर मैं कोर्फ सिय्ट ओपना करता हूँ smallsutools.com यहां पर अगर आप आप आते हैं यहां पर भी आपफना लॉग अग reden कर सकते हैं सेव कर सकते हैं लॉग इ gözben चेक कर सकते हैं लोग इंट रहों किया सकते हैं लेकिस की आप यहां पर अपना आकॉंट बिना लें मैं कर दूँजू कि आर्टी आपर आओ यहां बनाया हुआ लेहादा मैं तिरेक्लि इसको लोग इन बसी करता हूँ मै यहां पर लॉग इन करने बार मैं क्लिक किया अपर प्लैजरेज़रिieneanne Checker पेपलैजरेजरृरिव लॉग पे करने के बाद जो आपने लिखा है उसकी searching करेगा checking plagiarism plagiarism check कर रहा है फिर आपने क्या करना है इसको आपने दुबारा से वहां से यहां पर लाकर फिर दुबारा आपने इसको पेस्ट कर देना है यह पेस्ट किया और डेटा आपके सामने यह वाला जो format है यह जो आपके पास डाकुमेंट है यह बिलकुल okay है इसमे ना plagiarism है ना grammatical mistakes है अब करना कि आपने इनकी मजीद final setting करनी है ताके client को जब यह data मिले तो बिलकुल एक exact एक बिलकुल अच्छी presentation के दर आपने इसको बना कर पेश करना है ताके client जो है वो आपको मजीद आपके साथ काम करने पर agree हो अब control A करें पहरे इसको control A करने के बाद यहां से आपने इसका जो font है वो time new roman कर देना है font जो face है वो 12 कर देना है इसको आप centralize कर दें बोल्ड कर दें इसको जितनी भी headings है इन सब को आप बोल्ड कर दें इन सब heading को बोल्ड कर दिया और यहां से इसको आप जो है वो justify कर दें ताके इस प्रॉब्लम जा रही है इसकी lines short थी चोटी बड़ी लानी थी वो खत्म हो ज़ए अप justify काम हो गया आपका और मजीद अगर आपने इसको करना है तो आप इसको यहां से double space यहां 1.5 space कर दें 1.5 space best है तो यह इस तरह से आपका यह data जो है वो मुकमल हो गया तो कोई भी आपने article लिखना है चाहां last बाद जब आपने काम करना है यह काम आपने कमल कर लिया उसके बाद आपने first of all तो ctrl s करना है उसके बाद आपने f7 प्रेस करना है जैसे आप f7 प्रेस करेंगे तो word क अपना भी grammar checking tool होता है word के अंदर भी grammar checking tool होता है install होता है by default होता है आप अपने f7 करके इसकी grammatical mistakes निकाल देनी है अभी फिल्ला कोई नहीं है तो मैंने इसको ok कर दिया अभी यह file आप जहां पर चाहें आप इसको send कर सकते है कोई इसमें issue नहीं कोई बड़ी इसमें इसमें कर सकते है तो ऐसे नहीं में बात नहीं यह अब आप इसको चाहे आप सामपर के तुर पर रखे practically को हैं चाहे इसको किसी भी qualified client को send करना हो तो आप इसको send कर सकते हैं तो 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 दोसमतों यह था overall procedure किस तरह से आप content लिख का है content इसस respect किस तरह से आप लेख सकते हैं किस तरह स आप प्लैजरिजम चेक कर सकते हैं और फाइनली मैंने फिर आपको बताया कि आपने इसकी सेटिंग कैसे करनी है तो यह सारा काम जब आप कर लें उसके बाद आप इसको क्लाइंट को बाइ मेल जैसे भी उसने कहा है आप उसको फॉरवड कर दें तो इंशाला आपको मिजीद काम इस तरह से मिलता रहेगा तो उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो प्संद आई होगी इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बैल लाइकों पर क्लिक करें ताकि हर आने वाली वीडियो इस तरह की जो वीडियो हैं वो आपको मिलती रहें अपना बहुत-बहुत ख्याल रखियेगा अल्लाहाफिज